नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। जनता दरबार में CM Nitish ने अपर मुख्य सचिव और DGP से पूछे कड़े सवाल। विश्व रिकॉर्ड में दर्ज हुआ पटना की Ganga Maha aarti. Manish Kashyap को नहीं मिली राहत। राज्य में कोरोना संक्रमण के आंकड़े में आई गिरावट। आईपीएल में यशस्वी जायसवाल ने रचा इतिहास। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। जनता दरबार में CM Nitish ने अपर मुख्य सचिव और DGP से पूछे कड़े सवाल। आज यानी कि 8 मई को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की जनता दरबार में CM Nitish कुमार के द्वारा विभिन्न विभागों से जुड़े कई शिकायतों को सुना गया और साथ ही उनका हल भी निकाला गया। बता दें, किसी कड़ी में एक फरियादी अपनी शिकायत लेकर सिवान से पहुंचा था। उसने CM Nitish को बताया कि उसके लड़के की हत्या को अब तक 28 साल पूरे हो चुके हैं, लेकिन अब तक इस मामले से जुड़े अपराधी की गिरफ्तारी नहीं की गई है। मैं इस मामले को लेकर पहले भी आ चुका हूं। इस शिकायत को सुन CM Nitish अचंभित रह गए और कहा कि आप पहले भी आए हैं, हमने निर्देश भी दिया, इसके बावजूद भी कोई कार्रवाई नहीं की गई, ये कैसे हुआ भाई? जिसके बाद तत्काल उन्होंने अधिकारियों से बात करते हुए पूछा कि अब तक इस मामले पर एक्शन क्यों नहीं लिया गया। इसके साथ ही उन्होंने मौके पर अपर मुख्य सचिव और DGP को अपने पास बुलाया और जल्द से जल्द इस मामले का जांच करने का निर्देश दिया। विश्व रिकॉर्ड में दर्ज हुआ पटना की Ganga Maha aarti. बिहार की राजधानी पटना के कलेक्ट्रेट घाट पर 11 दिवसीय गंगोत्सव का आयोजन किया गया था। बता दें कि यह कार्यक्रम IDPTS की ओर से आयोजित किया गया था। मालूम हो कि 11 दिन चला इस गंगा आरती को world record में दर्ज कर दिया गया है। बता दें कि इस दौरान मुख्य अतिथि के रूप में पटना के मेयर सीता साहू एवं पटना दूरदर्शन के निदेशक डॉक्टर राजकुमार नाहर 501 महिलाओं की गंगा आरती में शामिल हुए। बीते दिन हुए इस आरती के अंतिम दिन कथक नृत्यांगना सह गुरु आदित्य श्रीवास्तव के द्वारा अपने समूह के साथ कथक शैली की नाटिका गंगा एक संकल्प की प्रस्तुति से गंगा की मनोव्यथा की अभिव्यक्ति की गई। वहीं कथक नर्तक राजकुमार के द्वारा काल्पनिक पात्र कालीमा की अभिनीत कर तालियां बटोरी गई। रांची वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का यह है किराया। बहुत जल्द ही बिहार की राजधानी पटना से झारखंड की राजधानी रांची के लिए वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की शुरुआत होने वाली है। ऐसे में आप लोगों के मन में इसकी किराया जानने की इच्छा तो जरूर हुई होगी। बता दें कि इस ट्रेन का किराया चेयर कार में रांची से पटना के बीच का करीब छह सौ पचास रुपए निर्धारित किया गया है। लेकिन इसके साथ ही यह भी अनुमान लगाया जा रहा है कि वंदे भारत के चेयर कार के लिए यात्रियों के हजार चुकाने पड़ सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस ट्रेन में अठारह बोगी होंगी जो कि बिल्कुल वातानुकूलित होंगी। वहीं अगर ट्रेन के स्पीड की बात करें तो यह 160 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चल सकती है, ऐसा बताया गया है। मालूम हो कि झारखंड और बिहार को इस ट्रेन की सौगात खुद देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा दी जा सकती है।
Manish Kashyap को नहीं मिली राहत। तमिलनाडु में बिहारी मजदूरों पर हुए कथित हिंसा को लेकर फर्जी वीडियो वायरल करने के मामले में गिरफ्तार Manish Kashyap को आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के बाद कोई राहत नहीं मिल पाई है। प्रधान न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़, न्यायमूर्ति पीएस नरसिम्हा और जस्टिस जेबी पारदीवाला की अदालत के द्वारा कहा गया कि वे आर्टिकल 32 के तहत Manish Kashyap को कोई राहत नहीं दे सकते हैं। ऐसे में राहत के लिए आप संबंधित हाईकोर्ट जा सकते हैं। बता दें कि मीडिया रिपोर्ट के अनुसार Manish Kashyap के द्वारा अलग अलग राज्यों में दर्ज एफआईआर को एक साथ क्लब करने की मांग की गई थी और साथ ही एनएसए के तहत अपने ऊपर दर्ज मामले में भी राहत के लिए भी याचिका दायर की गई थी, जिसे सुप्रीम कोर्ट के द्वारा खारिज कर दिया गया। NEET 2023 पेपर लीक पर NTA का आया बयान। बीते दिन मेडिकल कॉलेजों में नामांकन के लिए होने वाले national eligibility cum entrance test यानी कि NEET 2023 की परीक्षा ली गई, जिसमें ऐसी अफवाह भी उड़ी कि प्रश्न पत्र वायरल हो रहा है। मालूम हो कि अफवाह परीक्षा शुरू होने से पहले ही उठने लगी थी और इसी बीच कई फर्जी प्रश्न पत्र भी वायरल होने लगे, जिसको लेकर परीक्षार्थियों के द्वारा बताया गया कि कई प्रश्न मैच हो रहे थे तो कई प्रश्नों को उन्होंने फर्जी बताया। वहीं अब इस मामले पर NTA की ओर से भी बयान आ गया है। बता दें कि NTA के अधिकारियों के द्वारा कहे गए अनुसार प्रश्न पत्र वायरल होने की खबर एक अफवाह है। उन्होंने कहा कि केवल भ्रामक खबरें फैलाई जा रही है। NTA के द्वारा इस परीक्षा को लेकर कड़े इंतजाम किए गए थे। परीक्षा शुरू होने से आधे घंटे पहले परीक्षा केंद्र बंद कर दिए गए थे और डेढ़ बजे तक सभी परीक्षार्थियों को प्रवेश भी दे दिया गया था। NTA के द्वारा सभी सिस्टम अपने हाथों में रखा गया था। वहीं जिस बॉक्स में पेपर था वह इलेक्ट्रॉनिक लॉक और जीपीएस सिस्टम से लैस था, जिसे खोलने के लिए ऐप का इस्तेमाल होता है। Manipur में फंसे हैं बिहार के 200 से अधिक छात्र। Manipur में हो रहे हिंसा के बीच बिहार के 200 से अधिक छात्र Manipur में फंसे हैं। ऐसे में बिहार सरकार के द्वारा उन्हें अपने राज्य सकुशल वापस लाने के लिए Manipur सरकार से बातचीत की जा रही है। बता दें कि बिहार सरकार को Manipur में पढ़ रहे बिहार के 150 छात्रों के नाम और उनके मोबाइल नंबरों की सूची मिली है। मालूम हो कि इसको लेकर राज्य के मुख्य सचिव आमिर सुबहानी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार Manipur में फंसे छात्रों के संबंध में उनकी Manipur के मुख्य सचिव से फोन पर बात हुई है। वहीं जो छात्र वहां फंसे हुए हैं वह बिल्कुल सुरक्षित हैं और अपने अपने कैंपस में हैं। ऐसे में अगर वहां मौजूद छात्र अपने राज्य वापस आना चाहते हैं तो बिहार सरकार के द्वारा उन्हें अपने संसाधन से बिहार वापस लाया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार सरकार की ओर से अपने खर्च पर मंगलवार की सुबह छह बजे छात्रों को वापस लाया जा रहा है। आनंद मोहन की रिहाई पर सुप्रीम कोर्ट का नीतीश सरकार को नोटिस। बिहार के बाहुबली और पूर्व सांसद आनंद मोहन की रिहाई को लेकर एक बार फिर उनकी मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। बता दें कि आज यानी कि 8 मई को सुप्रीम कोर्ट के द्वारा आनंद मोहन की रिहाई के खिलाफ दायर याचिका पर सुनवाई की गई, जिसमें कोर्ट के द्वारा इस मामले को लेकर बिहार सरकार को एक नोटिस जारी कर दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 27 अप्रैल को जेल के नियमों में संशोधन करते हुए आनंद मोहन की रिहाई की गई थी, जिसके बाद बिहार सरकार के द्वारा लिए गए इस फैसले पर आईएएस अधिकारी कृष्णैया की पत्नी उमा देवी के द्वारा सुप्रीम कोर्ट को चुनौती दी गई थी, जिसे सुप्रीम कोर्ट के द्वारा स्वीकार कर लिया गया था।
Bihar में झारखंड पुलिस के चार लोग अरेस्ट। Bihar में जब से शराबबंदी हुई है तब से लगातार Bihar सरकार की ओर से कई बार अधिकारियों को दिशा निर्देश दिए जा चुके हैं। यही वजह है कि इसको लेकर Bihar पुलिस की टीम भी काफी एक्टिव नजर आती है। लेकिन राज्य में शराबबंदी होने के बावजूद भी आए दिन शराब तस्कर और शराब पीने वालों की गिरफ्तारी की जाती है। बता दें कि ताजा मामला Bihar के भागलपुर जिले के पिरपैंती थाना क्षेत्र के दानापुर पहाड़ का है, जहाँ थानाध्यक्ष राजकुमार के नेतृत्व में पुलिस की चेकिंग के दौरान चार लोगों को शराब पीने के जुर्म में गिरफ्तार किया गया है। मालूम हो कि जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया है उनकी पहचान झारखंड पुलिस का एक दरोगा, जमादार और चालक के रूप में किया गया है, जिनके नाम राजू कुमार, विक्रम कुमार, जितेंद्र कुमार और दिलीप कुमार है। बता दें कि इस दौरान नौ बोतल बियर भी बरामद किए गए हैं। फिलहाल इस मामले की जांच जारी है। तीन सौ जवानों के सुरक्षा घेरे में लगेगा Bageshwar Darbar. तेरह से सत्रह मई तक Bihar की राजधानी के नौबतपुर में बागेश्वर धाम के बाबा धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री का दरबार लगने वाला है। ऐसे में Bihar के राजनीतिक गलियारों में सरगर्मी बढ़ी हुई है। हालांकि उनके कार्यक्रम को लेकर तैयारियां जोरों शोरों से की जा रही है। मालूम हो कि नौबतपुर में होने वाले इस कार्यक्रम को लेकर सुरक्षा की भी सभी व्यवस्थाएं की जा रही हैं। बता दें कि धीरेन्द्र शास्त्री अपना कार्यक्रम तीन सौ जवानों के घेरे में करेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इन तीन सौ जवानों का नेतृत्व इंस्पेक्टर और सब इंस्पेक्टर स्तर के पदाधिकारी के द्वारा किया जाएगा। वहीं कार्यक्रम को लेकर मंच, पंडाल, टेंट सिटी, लंगर, पार्किंग, अस्थायी शौचालय व पेयजल के लिए चापाकल की भी व्यवस्था की जा रही है। इसके साथ ही पार्किंग की व्यवस्था चारों दिशाओं की ट्रैफिक व्यवस्था को देखते हुए की जा रही है। CUET PG 2023 के application में सुधार करने का आज अंतिम दिन। अगर आपने भी CUET PG 2023 के लिए आवेदन किया है और आपके आवेदन में कुछ गलती हो गई है तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आज यानी कि 8 मई को आवेदन में सुधार करने का अंतिम दिन है। ऐसे में वैसे अभ्यर्थी जो अपने आवेदन में सुधार करना चाहते हैं वह आज जरूर कर ले। बता दें कि सुधार करने के बाद उम्मीदवार को ऑफिशियल वेबसाइट C U E T dot N T A dot N I C dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपने आवेदन पर मौजूद त्रुटि का सुधार कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस परीक्षा की शुरुआत 5 जून से हो रही है, जो कि 12 जून तक चलेगी। मालूम हो कि परीक्षा दो शिफ्ट में आयोजित की जा रही है, जिसमें पहले शिफ्ट का समय सुबह 10 बजे से 12 बजे तक निर्धारित किया गया है, तो वहीं दूसरे शिफ्ट का समय दोपहर 3 बजे से शाम 5 बजे तक का निर्धारित किया गया है। राज्य में कोरोना संक्रमण के आंकड़े में आई गिरावट। पिछले कुछ दिनों से राज्य में कोरोना के मामलों में गिरावट आ रही है। बता दें कि बीते दिन राज्य में कुल छप्पन नए कोरोना मरीज मिले, जिसके बाद अब राज्य में कुल एक्टिव कोरोना मरीजों की संख्या पाँच सौ बानवे हो गई है। बता दें कि बीते दिन मिले इन छप्पन कोरोना मरीजों में अकेले Bihar की राजधानी पटना से चौदह मामले सामने आए हैं। वहीं गया के छह, खगड़िया में सात कोरोना मामले पाए गए। बता दें कि बीते दिन राज्य में कुल बत्तीस हजार दो सौ छप्पन सैंपलों की जांच की गई थी। वहीं अगर देश में कोरोना मामलों की संख्या की बात करें तो देश में पिछले 24 घंटे में कुल एक हजार आठ सौ उनचालीस नए मामले आए हैं। भारत का सक्रिय केस लोड वर्तमान में पच्चीस हजार एक सौ अठहत्तर है। मालूम हो कि देश में पिछले 24 घंटे में कुल तिहत्तर हजार सात सौ साठ मामलों की जांच की गई है। कांग्रेस के इस बड़े नेता ने CM Nitish को लेकर दिया बड़ा बयान। एक तरफ जहां बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर देश के सभी विपक्षी पार्टियों को एक करने के लिए जीतोड़ कोशिशें की जा रही हैं, तो वहीं दूसरी ओर कांग्रेस नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम के द्वारा एक टीवी न्यूज चैनल के साथ साक्षात्कार में CM Nitish को लेकर एक बड़ा बयान दिया गया है। उन्होंने कहा कि क्षेत्रीय दलों के द्वारा नरेंद्र मोदी को नहीं रोका जा सकता है, वे सभी बीजेपी को सत्ता से बाहर नहीं कर सकते। उन्होंने कहा कि जब राज्य में चुनाव होता है तो जनता की सोच अलग होती है। नरेंद्र मोदी के सामने क्षेत्रीय दल का कोई भी नेता आए तो उन्हें ठीक नहीं होगा, उन्हें शिकस्त मिलेगी। नीतीश कुमार बड़े नेता हैं और राष्ट्रीय राजनीति में उनकी बड़ी भूमिका है, लेकिन उनकी विश्वसनीयता पर सवाल है। वे कई बार नरेंद्र मोदी के साथ थे तो कई बार उनके खिलाफ, कभी लालू यादव के साथ है तो उससे पहले वह लालू यादव के खिलाफ थे, जिसकी विश्वसनीयता पर सवाल हो वह नरेंद्र मोदी को शिकस्त कैसे देगा। लालू यादव ने अपने अंदाज में पीएम पर कसा तंज। Manipur में हो रहे हिंसा सहित कई मुद्दों को लेकर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के द्वारा ट्वीट कर पीएम नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह पर अपने अंदाज में निशाना साधा गया है। उन्होंने ट्वीट कर निशाना साधते हुए कहा है कि जम्मू कश्मीर में हमारे वीर जवान सहित Manipur जल रहा है, चीन हमारे देश में घुस रहा है, छात्र, नौजवान, कर्मचारी, व्यापारी, खिलाड़ी त्रस्त, गुजरात से पांच साल में चालीस हजार महिलाएं गायब, लेकिन प्रधानमंत्री और गृह मंत्री चुनाव प्रचार में मस्त और देश अस्त व्यस्त। मीडिया द्वारा निर्मित इन लोगों ने लोकतंत्र, सद्भाव, चुनावी राजनीति और पद की गरिमा को एकदम तार तार कर दिया है। बता दें कि दिल्ली से लौटने के बाद लालू यादव एक बार फिर से राजनीति में सक्रिय हो गए हैं। आईपीएल में यशस्वी जायसवाल ने रचा इतिहास। बीते दिन आईपीएल 2023 के 16वें सीजन के बानवे मुकाबले में राजस्थान रॉयल्स और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच भिड़ंत देखने को मिली, जिसमें सनराइजर्स हैदराबाद की टीम के द्वारा राजस्थान रॉयल्स की टीम को चार विकेट से शिकस्त दे दी गई। मालूम हो कि बीते दिन हुए इस मैच में राजस्थान टीम के सलामी बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल के द्वारा भले ही केवल पैंतीस रन बनाए गए हो, लेकिन उन्होंने बीते दिन आईपीएल में अपने नाम एक बड़ा रिकॉर्ड दर्ज करवा लिया है। दरअसल यशस्वी जायसवाल अब महज इक्कीस साल एक सौ तीस दिन की उम्र में एक हजार रन बनाने वाले सबसे युवा खिलाड़ियों की लिस्ट में दूसरे पायदान पर पहुंच गए हैं। मालूम हो कि उन्होंने इस मामले में अपनी टीम के कप्तान संजू सैमसन और पृथ्वी शॉ को भी पीछे छोड़ दिया है। बता दें कि इस लिस्ट में सबसे पहले स्थान पर ऋषभ पंत का नाम शामिल है। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी सोमवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव सात एक रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है।
बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव दो तीन रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है बाबूलाल मरांडी, रंजीत मिश्रा, कुश कुमार यादव, रवि कुमार राम, नुन्नू गोलू कुमार, अनवर करीम खान, शंकर मुखिया, मुटुर रंगीला, रविशंकर, रविंद्र कुमार, मोहम्मद आजम, पवन सिंह, संजीव, पी के पासवान, मोहम्मद सकीर हुसैन। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार आईपीएल 2023 के 16वें सीजन में क्या मुंबई इंडियंस अंक तालिका में टॉप चार में शामिल हो पाएगी या नहीं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।